Hello friends, welcome to Khana Manpasand. मैं कामना चोपड़ा khanamanpasand में आपका स्वागत करती हूँ और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Bhandare Wali Thali, जिसमें हम बनाएंगे खिला खिला suji ka halwa, aloo tamatar ki sabji और साथ ही बनाएंगे बिल्कुल खट्टा मीठा भंडारे वाला कद्दू और boondi ka raita, और इसके साथ ही बनाएंगे खिली खिली पूरियाँ। तो ये सारी रेसिपीज़ हम इस थाली में सर्व करेंगे। आप यहाँ पर सभी चीज़ों का टेक्सचर देख सकते हैं। तो आइए जल्दी से ये सारी रेसिपीज़ शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कद्दू की खट्टी मीठी सब्ज़ी बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर हरा वाला कद्दू ले लिया है, जिसका छिलका बिल्कुल कच्चा होता है, तो छिलका उतारने की ज़रूरत नहीं, बस इस तरह से बारीक इसको हम कट कर लेंगे। और कद्दू को मैंने अच्छी तरीके से धो करके साफ़ कर लिया था पहले ही। और ये देखिए यहाँ पर सारा कद्दू कट चुका है और आप देख सकते हैं कि जो सारे पीसेस थे वो सब मीडियम साइज़ में थे। तो आइए जल्दी से सब्ज़ी बना लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन टेबलस्पून ऑयल लिया है। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है। आप चाहें तो ये सब्जियाँ देसी घी में भी बना सकते हैं। भंडारे में कई बार तेल में और कई बार देसी घी में बनाई जाती हैं। तो तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे जब तक कि इससे धुआं नहीं छूट जाता। तो यहाँ पर तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है और गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक तेज़ पत्ता, दो छोटी इलायची, इलायची को तोड़ करके डाला है, दो साबुत लाल मिर्च डाली हैं, दो दालचीनी के टुकड़े डाले हैं, आधी मोटी इलायची डाली है, दो लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च लगभग आठ से दस साबुत ही डालनी है और साथ ही एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। हमने गैस बंद की हुई है, या आप सबसे कम फ्लेम पर कर दें क्योंकि ऑयल काफ़ी गर्म है। तो इनको एक मिनट के लिए भून लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे हींग एक चौथाई चम्मच। एक चौथाई चम्मच हींग डालने से स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पर बारीक कुटा हुआ अदरक है और ये है एक इंच का टुकड़ा और दो हरी मिर्च हैं बारीक कटी हुई। इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे दोनों चीज़ों को। आप चाहें तो दोनों चीज़ें पीस कर भी डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच लिया था जिसमें आधी कसूरी मेथी अभी डाली है और आधी हम बाद में ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। मेथी दाना डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच मेथी दाना और एक चौथाई चम्मच ही सौंफ डाली है मैंने यहाँ पर। कुटा हुआ धनिया डालेंगे। ये जो धनिया है इसको मैंने थोड़ा मोटा मोटा दरदरा कूट लिया था क्योंकि साबुत धनिया कई बार मुंह में अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच धनिया लेकर के साबुत धनिया अच्छे से कूट करके डाला है। अब हम यहाँ पर मसालों का एक मिक्सचर रेडी करेंगे। एक छोटा चम्मच नमक है यहाँ पर, नमक आप स्वादानुसार ले सकते हैं। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच ही यहाँ पर जीरा पाउडर है, भुना हुआ जीरे का पाउडर है और देगी मिर्च ली है मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच, क्योंकि मैंने सब्ज़ी में ऑलरेडी हरी मिर्च भी डाली है तो देगी मिर्च का इस्तेमाल किया है। और लगभग तीन से चार चम्मच गुड़ के हैं जिसको कि मैंने बेलन से कूट लिया था, अच्छे से पीस करके डाला है। और इसमें आधा कप पानी डाल करके इन सब मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, जिससे पानी एब्जॉर्ब कर लेंगे मसाले और जब हम इन्हें भूनेंगे तो ये जलेंगे भी नहीं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो इनको बहुत अच्छे से मिला लें, गुड़ भी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए, इसलिए पानी को हमने ऐड किया है। तो अब ये जो हमने मसालों वाला मिक्सचर बनाया है इसको हम भुने हुए मसालों के साथ डाल देंगे। और बीच में मैंने गैस जो है वो ऑन कर दिया था, medium फ्लेम पर है सब कुछ। और इसको एक मिनट भूनने के बाद हम इसमें कद्दू भी ऐड कर देंगे और कद्दू डाल करके अच्छे से मिला देंगे इसको। पानी इतना होना चाहिए कि कद्दू हल्का सा डूब जाए पानी में, जिससे सब्ज़ी आसानी से गल जाती है और बहुत जल्दी भी बन जाती है। अब हम इसे कवर कर देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है यहाँ पर मैंने और इसको लगभग पाँच से सात मिनट इसी तरह ढक करके पकाएंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। पाँच सात मिनट में ही कद्दू काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा, आप यहाँ देख सकते हैं। और हमने गैस का फ्लेम कम रखा था इसलिए पानी भी अभी सूखा नहीं है। तो इसको हम इसी तरह से अच्छे से मिक्स करते हुए कद्दू को हल्का हल्का चम्मच की हेल्प से थोड़ा सा मैश कर देंगे, जिससे खड़े जो पीसेस हैं वो मुंह में नहीं आएंगे। और अब हमने यहाँ पर इमली का पानी लिया है, लगभग तीन से चार बड़े चम्मच। अगर आप इमली का पानी नहीं लेना चाहते, इमली का पल्प यूज़ नहीं करना चाहते, तो आप इसमें अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं और इसको अच्छे तरीके से मिला देंगे। मिलाने के बाद हम इसे एक से दो मिनट पकने देंगे। बहुत थोड़ा सा गरम मसाला डाला है मैंने यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून के करीब, और जो बाकी कसूरी मेथी बची थी आधा चम्मच, उसको भी हाथ से इस तरह पीस कर डाल दिया है। और अब लास्ट में डालेंगे हरा धनिया। ये देखिए सब्ज़ी कितनी अमेजिंग दिख रही है, बहुत ही स्वादिष्ट दिख रही है, बिल्कुल भंडारे जैसी सब्ज़ी बन कर के तैयार है। तो अब हम दूसरी सब्ज़ी बनाएंगे जो कि aloo tamatar ki sabji है। उसके लिए मैंने पहले ही आलू उबाल करके छील लिए हैं और इनको इस तरह से मोटा-मोटा हाथ से तोड़ लेंगे। इस तरह मोटा-मोटा तोड़ने से कुछ आलू तो अच्छे से मैश हो जाते हैं और कुछ के जो चंक्स हैं वो मोटे-मोटे रह जाते हैं। अगर आपको ऐसे पसंद ना हो तो आप चाकू से भी कट कर सकते हैं, बट भंडारे में तो इसी तरह से फोड़ करके आलूओं को डाला जाता है। तो यहाँ पर मैंने फिर से तीन टेबलस्पून ऑयल ले लिया है एक कढ़ाई में और इस ऑयल को अच्छे से स्मोक होने देंगे, यानी कि इसे धुआं उठने देंगे। ऑयल अच्छे से धुआं छोड़ चुका है तो हमने गैस बंद कर दी है कुछ सेकंड के लिए। उसके बाद हमने इसमें डाली है एक चौथाई चम्मच हींग, एक छोटा चम्मच ज़ीरा, साथ ही यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मेथी दाना और आधा चम्मच सौंफ डाली है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक तेज पत्ता, दो साबुत लाल मिर्च, भंडारे में आमतौर पर इन्हीं चीज़ों का यूज़ किया जाता है। दो छोटी इलायची, दो तीन लौंग और साथ में यहाँ पर दालचीनी का टुकड़ा है, आधी मोटी इलायची है। इन सब खड़े मसालों से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। हलवाई जो है इन्हीं मसालों का इस्तेमाल करते हैं। साबुत धनिया भी डाल दिया है मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब। यहाँ पर एक छोटा चम्मच साबुत धनिया लिया है मैंने और उसको भी भून लेंगे। और अब सब्ज़ी में बहुत ही अच्छे से रंग के लिए हमने ऐड की है एक छोटा चम्मच देगी मिर्च।
तीन टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पर, जिनको प्यूरी कर लिया है, पीस लिया है और इनको भी ऑयल में डाल दिया है मसालों के संग। और अब हम गैस का फ्लेम फिर से जला देंगे। पहले मैंने गैस बंद किया हुआ था ताकि मसाले जले नहीं, तेल काफ़ी गर्म था। और अब हम इसको तब तक भूनेंगे जब तक टमाटर जो हैं वो ऑयल छोड़ ना दें। तो इसको अच्छे से भूनना है। आप देख सकते हैं हमने देगी मिर्च इस्तेमाल की है, इसलिए कलर बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है और ये अच्छे से भून चुके हैं, ऑयल छोड़ दिया है इसने। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस की हुई अदरक, एक छोटा चम्मच और दो हरी मिर्च डाली है यहाँ पर। अच्छे टेस्ट के लिए आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं। एक से सवा चम्मच के करीब नमक है यहाँ पर, सेंधा नमक इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि भंडारे वाली सब्ज़ी है। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, साथ ही आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर। इन सब चीज़ों को डालकर भी अच्छे से मिला देंगे और भून लेंगे एक मिनट के लिए। भूनने से इन सब मसालों का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए पानी अच्छे से उड़ चुका है और टमाटर ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसमें कसूरी मेथी को हाथ में अच्छे से रगड़ करके डाल देंगे। एक छोटा चम्मच ही कसूरी मेथी ली है, ज़्यादा कसूरी मेथी इस्तेमाल नहीं की है। और अब हम डाल देंगे यहाँ पर उबले हुए आलू जो कि हमने फोड़ करके रखे हैं। इनको भी इस मसाले के साथ एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। अगर कोई मोटे टुकड़े लगे आलू के तो आप उनको इस तरह से चम्मच से अच्छे तरीके से हिलाकर फोड़ सकते हैं, काफ़ी इजीली मैश हो जाते हैं। तो यहाँ पर मुझे जो भी बड़े टुकड़े दिखाई दे रहे हैं उनको मैंने तोड़ दिया है। ये देखिए आलू ने अच्छे से कढ़ाई छोड़ दी है, यानी कि अच्छे से भुन चुके हैं मसाले के संग। तो अब हम अगले स्टेप की तरफ चलेंगे। अब हम ऐड करेंगे इसमें पानी। लगभग दो से ढाई कप पानी डाल दिया है मैंने, क्योंकि पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे एक बार, ताकि नीचे कोई भी मसाला लगा हुआ ना रहे। ये देखिए अच्छे से मिक्स करते हुए करछी से अगर कोई बड़े आलू लगे तो उनको मैश कर देंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे ढक करके लगभग पाँच से सात मिनट। इसको इसी तरह से लो फ्लेम पर पकाएंगे हम। फ्लेम लो कर रही हूँ मैं यहाँ पर। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, लगभग सात मिनट ही हो चुके हैं और ये देखिए ऑयल जो है अच्छे से छोड़ दिया है ग्रेवी ने और गाढ़ी भी हो गई है। अब लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ऐड करें, अदरवाइज़ अवॉइड कर सकते हैं। यहाँ पर हरा धनिया डाल दिया है और आप ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल bhandara स्टाइल दिख रही है ना, गाढ़ी गाढ़ी, जो पत्तल में डालने पर इधर उधर बिखरती भी नहीं है। ग्रेवी बिल्कुल थिक और अच्छी हो चुकी है, सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। तो अब हम बनाएंगे boondi ka raita. उसके लिए मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप बूंदी ली है। इसको हल्के से गुनगुने पानी में लगभग पाँच से सात मिनट के लिए भिगो दिया है। भिगोकर डालने से होता ये है कि बूंदी से जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाता है, तो आप हमेशा भिगोने के बाद ही यूज़ करें। यहाँ पर मैंने दही लिया है, दही काफ़ी गाढ़ा था इसलिए इसमें एक चौथाई कप पानी डाल दिया है। तो यहाँ पर लगभग एक कप दही है और एक चौथाई कप पानी डाला है मैंने इसमें। इसको अच्छे से मैश कर लिया है।
अगर आपको दही जो है वो पतला लगे तो आप इसमें थोड़ी सी फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए बूंदी को अच्छे से निचोड़ करके मैं दही में डाल दूँगी ताकि निचोड़ने से इसका पानी तो निकल जाएगा और ये दही को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगी। ये देखिए अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच से भी कम नमक डालना है हमें यहाँ पर, क्योंकि रायता बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं है। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और यहाँ पर बहुत ही थोड़ी सी लाल मिर्च ली है मैंने यहाँ पर, लगभग दो चुटकी के करीब। और भुने हुए जीरे का पाउडर भी डाल दूँगी एक चौथाई चम्मच। और यहाँ पर है फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ, सॉरी ये सूखी हुई पुदीने की पत्तियाँ हैं, गलती से मैंने फ्रेश बोल दिया। तो ये जो पुदीने की पत्तियाँ हैं ये मैं सुखा करके रख लेती हूँ। अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूँगी, बट मैंने इस इन्हें पहले से स्टोर करके रखा हुआ है। तो ये देखिए इसमें से कुछ पुदीने की पत्तियाँ लेंगे सूखी हुई और इनको इस तरह से निकाल लेंगे और इनको मैं हाथ पर ही क्रश करके इस रायते में डाल दूँगी। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए किस तरह से क्रश हो गई। अगर आपको कोई मोटी इसमें डंडियाँ दिखाई दे तो उसको निकाल दें। अगर आपके पास फ्रेश पुदीना हो तो आप वो भी डाल सकते हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। रायता हल्का सा गाढ़ा है, अगर आप चाहें तो आप इसे पतला कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर कर रही हूँ। तो एक चौथाई कप पानी मैंने और डाल दिया है, क्योंकि ये घर का जमा हुआ दही था तो काफ़ी गाढ़ा होता है। ये देखिए पुदीने वाला रायता बन करके रेडी है। boondi ka raita जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगता है पूरी और आलू की सब्ज़ी के साथ और साथ में खट्टे मीठे कद्दू के साथ। तो आइए अब जल्दी से हम हलवा बना लेंगे। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है, तो मैं यहाँ पर एक बड़ा चम्मच देसी घी अलग से साइड पर रख रही हूँ और एक चौथाई कप देसी घी जो है वो मैंने इस कढ़ाई में डाल दिया है। घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। हलवा देसी घी में ही बहुत अच्छा लगता है, तो आप कोशिश करें कि देसी घी में बनाएं। और यहाँ पर मैंने थोड़े से बादाम डाल दिए हैं, लगभग पाँच से छः, और इनको भून लेंगे। इनको जब आप भून करके डालते हैं हलवे में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रंची से लगते हैं। तो गोल्डन होने पर मैंने इन्हें कढ़ाई से निकाल लिया है। तो आप जो भी ड्राई फ्रूट यूज़ करें उसे भून करके डालें, टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आता है। बादाम के बाद यहाँ पर काजू भी डाल दिए हैं। आप दोनों चीज़ें एक साथ कभी ना भूनें, क्योंकि बादाम जो हैं वो ज़्यादा टाइम लेते हैं और काजू काफ़ी जल्दी से रोस्ट हो जाते हैं। तो इनको भी निकाल लिया है मैंने यहाँ पर, तो इनको एक साइड पर रख देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप सूजी। और यहाँ पर आधा कप सूजी ली है मैंने, और जो घी था वो भी आधा कप था, मैंने गलती से एक चौथाई कप बोला था, तो I am really very sorry. और जितना हमने सूजी ली है उससे लगभग तीन गुना हम पानी ऐड करेंगे। तो आधा कप के हिसाब से मैंने तीन बार आधा कप यहाँ पर यानी कि डेढ़ कप पानी लिया है, और जितनी सूजी है उतनी ही चीनी ऐड की है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आधा कप पानी और ऐड कर दें, यानी कि डेढ़ की जगह दो कप पानी ले लें। तो मैंने यहाँ पर बहुत मोटी वाली सूजी नहीं यूज़ की है, बारीक सूजी ही है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप पानी लिया है और उसमें आधा कप चीनी डाल करके अच्छे से मैं उसको चाशनी सी रेडी कर लूँगी। बस इतना पकाना है कि चीनी जो है वो घुल जाए, इससे हलवे में अलग टेस्ट आता है।
मंदिरों में भी आमतौर पर चीनी को डायरेक्टली नहीं डाला जाता, इस तरह पानी में घोल कर ही डालते हैं। तो यहाँ पर मैंने देसी खांड ली है प्रसाद के लिए। अगर आप चाहें तो चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और सूजी को हम मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल गोल्डन कलर आने तक भून रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से भूनना है जब तक कि इसमें बिल्कुल सुनहरा सा कलर ना आ जाए। और मीडियम फ्लेम पर इस भूनने से इससे भीनी भीनी खुशबू आती है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये देखिए सूजी का कलर जो है चेंज हो चुका है और चाशनी के लिए जो हमने पानी रखा था वो भी बॉयल हो चुका है। तो मैंने उसके नीचे गैस बंद कर दी है। सूजी भी भुन करके तैयार है। तो गैस बंद कर दी यहाँ पर मैंने। सूजी के नीचे भी ऑयल यानी कि घी जो है सूजी ने वो छोड़ दिया है। तो अब हम इसको एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें ये जो पानी हमने रेडी करके रखा है इसको भी ऐड कर देंगे। एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें। बट उससे पहले मैंने यहाँ पर किशमिश ऐड की हैं लगभग दो छोटे चम्मच, ताकि किशमिश जो हैं वो गर्म सूजी के साथ ही हल्का सा भुन जाएंगी। हमने इन्हें पहले से नहीं भूना था। और ये देखिए थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे चाशनी वाला और इसको इस तरह लगातार हिलाते रहेंगे। इससे इस हलवे में बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे और बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और ये जो ऊपर आपको ब्लैक ब्लैक तैरता दिख रहा है ये और कुछ भी नहीं है, काजू और बादाम का जो हल्का सा चूरा था तो वही है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप चाहें तो इसे पहले घी में से निकाल सकते हैं, बट आमतौर पर इससे कोई जनरली कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये देखिए इसको अच्छे से चला लेंगे। इससे बहुत ही जल्दी से बबल्स से उठने लगते हैं, तो ध्यान रखें मैंने यहाँ पर लिड साइड में कर ली है ताकि छींटे ना पड़े। आप भी बचा कर करें, किचन का कोई भी काम कर रहे हैं तो इस तरह से लिड जो है वो सुरक्षा कवच का काम करती है। तो हलवा लगभग रेडी है, सूजी ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और अब हम इसमें बचा हुआ जो घी हमने रखा था उसको भी डाल देंगे। और लास्ट में यहाँ पर मैंने इलायची कूट करके डाली है, फ्रेश इलायची है। कुटी हुई इलायची का टेस्ट अलग ही आता है। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने नट्स रखे थे साइड में फ्राई करने के बाद। गैस बंद कर दिया है मैंने और ये देखिए हलवा बन करके रेडी है। अब हम पूरियों के लिए आटा लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर दो कप आटा लिया है, गेहूं का आटा है, नॉर्मल जो आटा होता है। एक चौथाई चम्मच नमक डाल देंगे इसमें हम और एक चौथाई चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा मैंने यहाँ पर अजवाइन ली है। इस तरह हथेली के बीच में रगड़ करके डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एक छोटा चम्मच यहाँ पर ऑयल लिया था और दूसरा भी दो छोटे चम्मच ऑयल लिया है मैंने यहाँ पर। इसको अच्छे तरीके से हाथ से मिक्स कर लेंगे ताकि ऑयल सारे में फैल जाए। और नॉर्मल जो टेम्परेचर वाला पानी होता है उससे हम इसका आटा लगा लेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और थोड़ा सा सख्त आटा गूंदना है हमें। पूरी के लिए आटा सख्त लगाने से पूरियाँ अच्छी बनती हैं, खस्ता बनती हैं। बहुत ज़्यादा नरम आटा नहीं लगाना चाहिए पूरी के लिए कभी भी। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके मैं यहाँ पर टाइट सा आटा लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं आटे की कंसिस्टेंसी।
और उंगलियों के पीछे के पार्ट से इसको इस तरह से नीड कर लेंगे एक मिनट के लिए। जैसे ही आटा लग करके रेडी हो जाएगा, इसको हम रख देंगे 10 मिनट के लिए, लगभग 10 से 15 मिनट के लिए साइड पर। हल्का सा पानी का हाथ लगा दें आटे पर, जिससे आटे के ऊपर सूखी कवरिंग नहीं आएगी। और इसको ढक करके लगभग 15 मिनट के लिए मैंने साइड पर रख दिया था। तो ये देखिए आटा रेडी हो चुका है, medium सा डो बन करके रेडी हुआ है। इसको एक छोटा चम्मच ऑयल डाल करके अच्छे से मैंने फिर से हाथ से इस तरह से गूंद लिया है। ये देखिए बिल्कुल चिकना आटा बन करके रेडी है। अब हम इसकी पेड़ियाँ बना लेंगे। यहाँ पर एक लॉग सा रेडी कर लेंगे जिससे इक्वल साइज़ की पेड़ियाँ बन जाती हैं। ये देखिए इस तरह से लॉग बना लेंगे और अब हम इससे पेड़ियाँ कट कर लेंगे। इस तरह सभी पूरियाँ लगभग सेम साइज़ की बनती हैं। तो यहाँ पर इस तरह हथेली के बीच में गोल गोल करते हुए मैं सभी जो पेड़ियाँ हैं उनको रेडी कर लूँगी। ये देखिए medium नींबू के साइज़ की पेड़ियाँ बनाई हैं मैंने यहाँ पर, बहुत ज़्यादा बड़ी पूरी नहीं बना रही हूँ। और पूरी को ऑयल लगाकर बेलें, जिससे कि जब हम पूरी को फ्राई करते हैं तो ऑयल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, उसमें आटा नहीं जाएगा सूखा, तो पूरियाँ काफ़ी अच्छी बनती हैं। तो ये देखिए पूरियाँ बेल लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने एक पूरी बेल ली है। मैं यहाँ पर पतली पूरियाँ बना रही हूँ, बट कई बार मंदिर में जो है वो मोटी पूरी बनती है, बट वहाँ पर भट्टी का जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है, तो इसलिए मोटी पूरी बनाई जाती है। यहाँ पर मैं घर पर बना रही हूँ तो पूरियाँ थोड़ी पतली बना रही हूँ। वैसे भी हमारे घर पर पतली पतली पूरियाँ ज़्यादा पसंद की जाती हैं। तो मैं पूरियाँ बेल करके रख लूँगी ताकि सेकने में आसानी हो। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर चार पूरियाँ बेल ली हैं, चार चार करके बनाऊंगी जिससे पूरियाँ सूखेंगी भी नहीं और इन पर कोई पपड़ी या कोई लेयर नहीं आएगी। और ये देखिए एक एक करके हम इनको फ्राई कर लेंगे। ऑयल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। आप चाहें तो घी में भी पूरियाँ बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल में ही बना रही हूँ, क्योंकि सर्दियों में जो पूरियाँ हैं वो रखने पर फिर उन पर घी जम जाता है, तो इसलिए रिफाइंड का यूज़ कर रही हूँ। बट हेल्थ के लिए रिफाइंड उतना अच्छा नहीं है, तो आप देसी घी में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए पूरियाँ, सभी पूरियाँ फूली हुई बनेंगी। और यहाँ पर जो ऑयल का टेम्परेचर है वो medium हाई है, क्योंकि मैंने पतली पूरियाँ बनानी है तो उनको तलने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता। तो ये देखिए बिल्कुल फूली फूली एकदम गोल्डन पूरियाँ बन करके रेडी होंगी। तो यहाँ पर ये देखिए मैं इस तरह से एक एक करके सारी पूरियाँ बना लूँगी। एक पूरी बन करके रेडी है, आप देख सकते हैं किस तरह की फूली फूली बनी है। दूसरी पूरी भी बना लेंगे। आप इस तरह सभी पूरियाँ रेडी कर लें और फिर भंडारे वाली थाली को असेंबल करेंगे। ये पूरियाँ जनरली आप आलू की सब्ज़ी के साथ अगर नाश्ते में बनाएंगे तो भी बहुत अच्छी लगती हैं। तो एक बार पूरी बनाने का ये तरीका ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको ये सारी रेसिपीज़ कैसी लगी। अगर आपको ये थाली की रेसिपी पसंद आएगी तो मैं आने वाले एपिसोड्स में और भी आपके साथ थालियों की रेसिपीज़ शेयर करूंगी। तो ये देखिए बिल्कुल फूली फूली खस्ता करारी पूरी बनकर के तैयार है। शायद हलवाई भी इतनी अच्छी पूरियाँ नहीं बनाते हैं, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने हलवा सर्व कर लिया है। अब हम गर्मा गर्म जो आलू की सब्ज़ी है उसको सर्व कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने पत्तल लिए हैं थाली को लगाने के लिए, ताकि भंडारे वाला फील आए। वैसे तो भगवान को भोग लगा के ही भंडारे वाला फील आ सकता है, तो घर में भी आप चाहें तो किसी भी ओकेजन पर, त्यौहार पर ये भंडारे वाली थाली बना कर के ईश्वर को भोग लगाएं और उसके बाद आप इसे सर्व करें अपनी फैमिली के लिए, सबको बहुत मज़ा आएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर kaddu ki sabji khatti meethi वो भी डाल दी है, रायता भी सर्व कर दिया है और पूरियाँ भी सर्व कर ली हैं। आप देख सकते हैं सभी सब्जियाँ जो हैं वो देखने में बिल्कुल भंडारे जैसी लग रही हैं, पूरियाँ भी रेडी हैं। तो आप भी अपनी फैमिली को ज़रूर बना करके खिलाइएगा किसी त्यौहार पर, या ऐसे ही जब भी आपका दिल करे भंडारे वाली थाली बनाइएगा किसी व्रत पर या त्यौहार पर, और मुझे लिख करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको ये सारी रेसिपीज़ कैसी लगी। I hope आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और khanamanpasand को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching, bye bye, take care, stay tune, bye.